हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gujarati kitchen Hindi में। आज मैं आपको बहुत ही टेस्टी पंजाबी छोले मसाला की रेसिपी शेयर करूंगी। बहुत ही कम सामग्री से और टेस्टी बनाएंगे। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करेंगे। छोले बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे डेढ़ कप छोले को ओवरनाइट भिगो के रख दिया था। आप देखेंगे कि बहुत ही अच्छे से सूख के तैयार हो चुके हैं। अभी मैं उसको धो लूँगी। उसके बाद यहाँ पे कुकर के अंदर तीन कप पानी डाल के उसको बॉईल करना है। तो यहाँ पे मैंने आधा चम्मच नमक डाल दिया है। अभी अच्छे से मिक्स करेंगे और हम कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और उसकी सीटी लगाएंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि हमारा कुकर एकदम तैयार है। अभी हम उसको गैस के ऊपर रख देंगे, गैस को चालू करेंगे। यहाँ पे हम तीन से चार सीटी लगा लेंगे और गैस की आंच मीडियम रखेंगे। तब तक हम ग्रेवी बनाएंगे। ग्रेवी बनाने के लिए दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, लहसुन और अदरक लिया है। तो उसको मैंने कट करके टुकड़ों में कट कर लिया है। आप देख सकते हैं लहसुन मैंने कुछ आठ से दस लिया है और अदरक एक बड़ा चम्मच ले लेना है और अच्छे से उसको क्रश कर लेना है। आप देखेंगे कि हमारी जो ऑनियन, लहसुन, गार्लिक की पेस्ट तैयार हो चुकी है। उसके बाद यहाँ पे मैंने दो बड़े साइज़ के टमाटर लिए हैं, उसको भी मैंने कट कर कर लिया है और उसकी भी हम ग्रेवी बना लेंगे, यानी कि पेस्ट तैयार करेंगे। तो यहाँ पे टमाटर की भी पेस्ट तैयार हो चुकी है। अभी हम एक कढ़ाई के अंदर तीन बड़े चम्मच तेल को गरम करेंगे। तेल जैसे ही गरम हो जाए उसके बाद हमने जो प्याज वाली ग्रेवी बना के यानी कि पेस्ट बना के रखी है वो इसके अंदर ऐड कर देनी है और अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस की आंच यहाँ पे मैंने स्लो टू मीडियम रखी है। हमें प्याज को अच्छे से भूनना है जब तक कि ट्रांसफ़र ना हो जाए, हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए। यहाँ पे आप देखेंगे कि छोले बहुत ही अच्छे से बॉईल हो चुके हैं। मैं आपको एक निकाल के भी दिखा दूंगी, कुछ इस तरीके के होने चाहिए। हमने ओवरनाइट सोक किए थे तो ये तीन से चार सीटी में ही बहुत ही अच्छे से बॉईल हो चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी जो प्याज है बहुत ही अच्छे से भुनना चालू हो गई है। बस इस तरीके से हमें उसको चलाते रहना है और अच्छे से उसको पकाना है ताकि जो भी पानी है वो निकल जाए। यहाँ पे हम मैंने मसाले किए हैं तो एक चम्मच मैंने यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर डाला है और एक चम्मच धनिया जीरा पाउडर डाला है और दोनों को अच्छे से मिला लेंगे। आप देखेंगे कि अभी मैंने यहाँ पे मैंने नमक डाला है। बॉईल करते समय मैंने नमक डाला था छोले में, तो इसलिए यहाँ पे आधा चम्मच डाला है। और यहाँ पे आप देखेंगे कि प्याज बहुत ही अच्छे से भून के तैयार हो चुकी है। आप देखेंगे कि तेल भी ट्रांसफ़र होने लगा है। उसके बाद जो हमने टमाटर की पेस्ट तैयार की थी वो ऐड कर देनी है। बस अभी उसको अच्छे से मिक्स करना है और ये ग्रेवी को अच्छे से पकाना है। छोले की आप जितनी अच्छे से ग्रेवी पकाएंगे वो उसका स्वाद बढ़िया आएगा। यहाँ पे मैंने ढक दिया था ढक्कन, दो मिनट हो चुका है, मैंने ढक्कन को खोल दिया है। आप देखेंगे ग्रेवी बहुत ही अच्छे से भुनना चालू हो गई है। बस एक बार अच्छे से मिक्स करना है और उसके बाद यहाँ पे मैंने छोले मसाला डाला है। छोले मसाला यहाँ पे मैंने दो चम्मच डाला है, आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने पास्ता का लिया है। अगर आपके पास छोले मसाला नहीं है तो यहाँ पे आप तज पाउडर यानी कि दालचीनी का पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। बस अभी अच्छे से मिक्स करना है। आप देखेंगे कि मसाला बहुत ही अच्छे से भूनना स्टार्ट हो चुका है। जब तक कि ऑयल ट्रांसफ़र ना हो जाए तब तक हम उसको पका लेंगे। यहाँ पे मैंने ढक्कन खोल दिया है। फिर से एक मिनट के बाद आप देखेंगे कि उसमें से तेल अलग होने लगा है। बस तो हमारा जो मसाला है बहुत ही अच्छे से भून के तैयार हो चुका है। तो यहाँ पे मैं कसूरी मेथी ऐड करूँगी, करीब आधा चम्मच। उसको हाथ से क्रश करेंगे। कसूरी मेथी का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है तो उसे ज़रूर डालिए। यहाँ पे एकदम परफेक्ट हमारी जो ग्रेवी है बहुत ही अच्छे से भुन के तैयार हो चुकी है। तो अभी हमने जो छोले बॉईल करके लिए थे वो ऐड कर देंगे। उसके साथ ही मैंने जो पानी था वो भी ऐड कर दिया है। अगर आपको पानी ज़्यादा लग रहा है तो आप थोड़ा कम पानी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने गरम मसाला ऐड कर दिया है। गरम मसाला करीब मैंने आधा चम्मच डाला है और अभी अच्छे से उसको मिक्स करेंगे। और उसके बाद मैं फिर से थोड़ा सा नमक ऐड कर दूँगी, ज़्यादा नहीं ऐड किया है। और अच्छे से हमें मिक्स करना है और अभी हम उसको पाँच से छः मिनट तक पकाएंगे। पानी आपको ज़्यादा लग रहा है लेकिन जब ये बॉईल होगा तो बहुत ही अच्छे से हमारी थिक ग्रेवी तैयार हो जाएगी। तो अच्छे से मिक्स होने के बाद अभी हम उसको ढक्कन लगा लेंगे और करीब सात से आठ मिनट तक उसको बॉईल होने देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने ढक्कन को लगा दिया है। पाँच से छः मिनट के बाद हम फिर से ढक्कन को खोलेंगे तो हमारा ये एकदम परफेक्ट छोले बनके तैयार हो चुका है। आप देखेंगे कि ऊपर से तेल भी आना चालू हो गया है। बस तो अभी हम उसको और नहीं पकाएंगे, गैस को अभी बंद कर देंगे और ऊपर से फ्रेश कटे हुए धनिया पत्ते ऐड कर देंगे। आप देखेंगे कि छोले का कलर बहुत ही बढ़िया आया है और उसकी जो ग्रेवी है बहुत ही ठीक हो चुकी है। अब ये ठंडी होगी तो और ठीक होगी, इसलिए अभी और हमें उसको नहीं पकाना है, बस इतनी ही ग्रेवी रखनी है। तो गैस को मैंने यहाँ पे बंद कर दिया है। आप गर्मा गर्म छोले को परोठा, नान या फिर भटूरे के साथ सर्व कर सकते हैं। तो आप देखेंगे कि बहुत ही बढ़िया बना है। तो अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। हमारी YouTube channel Gujarati kitchen Hindi को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए।